प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा छः हिंदी व्याकरण में अध्याय सात शब्द भंडार के बारे में पढ़ेंगे। शब्द भंडार का मतलब है बच्चों कि हमारी शब्दों की जो स्टोरेज है, यानी शब्दों का जो ज्ञान है, उसमें वृद्धि करना, यानी उसका जो भंडार है, उसमें वृद्धि करना। और ये हम कैसे कर सकते हैं? नए नए शब्दों को सीख कर। तो शब्दों को शब्दों के भंडार में वृद्धि करने के लिए बच्चों, हमें अनेक तरह के शब्दों की जानकारी होनी ज़रूरी है, ताकि उनका प्रयोग हम दैनिक बोलचाल की भाषा में कर सकें। तो शब्द भंडार में बच्चों, सबसे पहले आज हम करते हैं पर्यायवाची शब्द, कि पर्यायवाची शब्द क्या हैं। सबसे पहले तो हमें पर्यायवाची शब्द का अर्थ पता होना चाहिए कि पर्यायवाची शब्द कहते किसे हैं, तभी हम उन्हें याद कर सकते हैं। कि अर्थ की दृष्टि से एक समान अर्थ बताने वाले शब्द पर्यायवाची या समानार्थक शब्द कहलाते हैं। पर्याय का मतलब होता है बच्चों अर्थ, कि शब्द का जो अर्थ है, अगर एक समान अर्थ वाले हम कई शब्द याद कर लेते हैं तो उससे हमारा शब्द भंडार बढ़ जाता है, उसमें वृद्धि हो जाती है। और पर्यायवाची शब्द में बच्चों समान अर्थ बताने वाले शब्दों को हम सीखेंगे। जैसे उदाहरण के लिए आँख, आँख को हम नेत्र, नयन, चक्षु, इनमें से कोई भी शब्द यूज कर सकते हैं, प्रयोग कर सकते हैं आँख, आँख शब्द के लिए। और इन सभी का अर्थ बच्चों एक दूसरे के समान है, इसलिए इनको समानार्थक शब्द भी कहा जाता है। पर्यायवाची शब्द या समानार्थक शब्द एक ही बात है। अब जैसे जल को कोई नीर कहता है, कोई पानी कहता है, तो ये एक ही बात है। कोई वारी कहता है, तो सभी जल के ही नाम हैं, समान अर्थ वाले नाम हैं। तो समान अर्थ वाले शब्दों को बच्चों समानार्थक शब्द या पर्यायवाची शब्द कहा जाता है। आपको आज करना क्या है? पर्यायवाची शब्दों को याद करना है। हर शब्द के कम से कम दो दो पर्यायवाची शब्द आपको याद करने हैं। कैसे? कि जैसे अश्व, घोटक, घोड़ा, तुरंग, सेंधव। चार शब्द दिए गए हैं, हमें कोई दो शब्द बच्चों याद करने हैं ताकि हमें नॉलेज हो जाए, ज्ञान हो जाए, हमारे शब्दों का भंडार में वृद्धि हो जाए। जो भी आपको आसान लगे, जैसे अश्व के घोटक घोड़ा, आसमान के आकाश गगन, घर को गृह धाम या सदन, तीन में से कोई भी दो शब्द। तो बच्चों क्या करेंगे, शब्द आपको दिए मिले और उनके पर्यायवाची या समानार्थक बताने हों तो आप आसानी से बता पाओगे। तो आपको सभी शब्दों के दो दो पर्यायवाची शब्द कम से कम याद करने हैं। कोई भी दो कर सकते हैं बच्चों, जरूरी नहीं पहले दो करें। जैसे दास का नौकर, सेवक, जो आपको आसान लगे। नदी का सरिता, तटिनी। तो आपको आज ये पूरी टेबल याद करनी है पर्यायवाची शब्द की। अगले पेज पर है बच्चों पक्षी, जैसे पक्षी से दो पर्यायवाची शब्द खग, द्विज, पर्वत से पहाड़, अचल। तो इस तरह से फूल से सुमन, पुष्प, जो आपको आसान लगे वो दो दो पर्यायवाची शब्द इन सभी के आपको कर लेने हैं यहाँ तक, रात तक। रात के क्या है, निशा, रात्रि या रजनी। तो इन सभी के आपको दो दो पर्यायवाची शब्द अच्छी तरह से याद करने हैं। ये कोई कठिन नहीं है बच्चों। अगर आपको इन, आप इनको ध्यान लगाकर दो बार अगर अच्छे से रिवाइज़ करोगे तो दो तीन बार रिवाइज़ करने से आपको ये याद हो जाएंगे। और याद करके घर पर अपने भाई या बहन को या अपने मम्मी या पापा को ज़रूर सुनाने हैं। कल हम करेंगे विलोम शब्द के बारे में। अच्छा बच्चों, धन्यवाद।